नमस्ते विद्यार्थियों, जेसीआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज हम छठी कक्षा के इतिहास विषय के सातवें अध्याय, जिसका नाम है नए धर्मों का उदय। तो चलिए आज हम इस नए चैप्टर की शुरुआत करते हैं। विद्यार्थियों, जैसा कि आप अपने इस नए चैप्टर की शुरुआत में देखते हैं, पाठ की शुरुआत विहान की जिज्ञासा से शुरू की गई है। विहान आप ही की तरह एक छात्र है और उसके पिता को पुस्तकें पढ़ने का बहुत शौक है। तो बच्चों, आप वीडियो को भी देखिए और साथ ही साथ अपने पाठ्य पुस्तक को भी देखिए। विहान के पिता को किताबें पढ़ने का बहुत शौक था। विहान की नज़र घर की अलमारी में रखी ढेरों पुस्तकों में महात्मा बुद्ध पर लिखी एक पुस्तक पर पड़ी। बच्चों, वास्तव में होता यह है कि जिन घरों में पुस्तक प्रेमी माता-पिता होते हैं या कोई अभिभावक होते हैं, उन घरों के जो बच्चे हैं उनका ध्यान पढ़ाई लिखाई और पुस्तकों की ओर उनका रुझान बढ़ ही जाता है। तो ऐसा ही एक बच्चा है विहान। उसकी जिज्ञासा देख पिता ने महात्मा बुद्ध और महावीर जैन के उपदेशों के बारे में उसे विस्तार से बताया। तो जो कुछ भी बताया विद्यार्थियों, वही चीज़ें इस पाठ में चैप्टर के रूप में आपको उपलब्ध कराई गई है। पाठ का नाम है नए धर्मों का उदय। तो विद्यार्थियों, अब आगे आप देखिए, आप ये जानना चाहेंगे कि हम कब का इतिहास पढ़ने जा रहे हैं। क्या दो तीन सौ साल पहले, हजार साल पहले, या दो हजार साल पहले, या उससे भी पुराना? तो हाँ विद्यार्थियों, हम ईसा पूर्व छठी शताब्दी यानी कि आज से लगभग 2600 साल पहले की घटना के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो ईसा पूर्व छठी सदी का समय उत्तर भारत में धार्मिक दृष्टि से महान परिवर्तन का काल माना जाता है। तो विद्यार्थियों, अभी कौन सा साल चल रहा है? सन 2021, यानी कि ईस्वी सन की शुरुआत जब से की जा रही है तब से अब तक 2021 वर्ष बीत चुके हैं। और जिस दिन से ईस्वी सन गिना जाने लगा उससे हमें 600 साल पीछे जाना है। तो इस प्रकार विद्यार्थियों, लगभग 2600 साल पीछे आपको जाना है आज से, और उस समय के बारे में आपको समझना है। तो उसको हम लोग कहेंगे 600 बीसी, या इसको हम लोग कहेंगे ईसा पूर्व छठी शताब्दी, अंग्रेजी में 600 बीसी, यानी कि बीसी का मतलब बिफोर क्राइस्ट। ठीक है विद्यार्थियों, तो फिर से एक बार आप जान लीजिए कि आप जिस चैप्टर का अध्ययन करने जा रहे हैं उसका नाम है नए धर्मों का उदय, और इसके लिए आपके इतिहास पाठ्यपुस्तक के पृष्ठ संख्या बासठ से लेकर बहत्तर तक आपको समझना होगा। ठीक है, अब आगे हम लोग देखते हैं। ईसा से लगभग 600 वर्ष पूर्व भारत में बहुत से छोटे-छोटे राज्य थे, इन्हें जनपद कहा जाता था। विद्यार्थियों, जनपद के बारे में, महाजनपद के बारे में हम लोगों ने अध्याय छह में, इतिहास की इसी पाठ्यपुस्तक के अध्याय छह में पढ़ा है। तो ईसा से लगभग 600 वर्ष पूर्व भारत में बहुत से छोटे-छोटे राज्य थे, उन्हें जनपद कहा जाता था। इनमें से कुछ अधिक शक्तिशाली थे जो महाजनपद कहलाते थे। तो ये बातें तो आप जानते हैं विद्यार्थियों। तो आगे आप देखिए, ये जनपद क्या थे? एक प्रकार के गणतंत्र थे, यानी कि वहाँ लोकतंत्र था। सत्ता लोगों के हाथों में थी और वे ही अपना मुखिया चुनते थे। धीरे-धीरे क्या हुआ? धीरे-धीरे मुखिया राजा बन गए और जब उनकी शक्ति बढ़ी तो अधिकार भी बढ़ी। और तब फिर एक ऐसा समय आया कि उसे साधारण मानव ना मानकर देवता का स्वरूप माना जाने लगा। ये मैं किसके बारे में बता रहा हूँ विद्यार्थियों? राजाओं के बारे में। ठीक है, तो पिछले अध्याय में हमने पढ़ा कि राजा को नर से नारायण बनाने में ब्राह्मण वर्ग का बहुत बड़ा हाथ था। जब राजा की शक्ति बढ़ी तो ब्राह्मणों का भी महत्व बढ़ गया, क्योंकि जो ब्राह्मण थे वे राजाओं के सलाहकार भी थे और समाज में ऊंचा स्थान भी रखते थे। यहाँ तक तो समझे होंगे बच्चों। तो अभी हम जिन जिस समय की बात कर रहे हैं वो वैदिक धर्म वाला समय है। तो वैदिक धर्म में जो सबसे महत्वपूर्ण था वह क्या चीज़ था? वह चीज़ था यज्ञ। और यज्ञ जो है बहुत श्रद्धा की चीज़ थी वैदिक धर्म में, है ना। लेकिन विद्यार्थियों क्या हुआ, धीरे-धीरे परिस्थितियां बदली और धार्मिक अनुष्ठानों में बलि पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाने लगा। बलि मतलब बलि मतलब जानवरों की बलि। बड़े-बड़े यज्ञ का आयोजन किया जाता और पशु बलि दी जाती थी।
तो विद्यार्थियों, कोई भी चीज़ शुरुआत में ठीक हो सकता है, लेकिन धीरे धीरे जब वो अति की ओर जाता है तो इंसान को वो चीज़ अच्छी नहीं लगती। तो बाद में क्या हुआ, लोगों में ऐसे निरर्थक वैदिक कर्मकांड के प्रति अरुचि और असंतोष पनपने लगा। तो ऐसी स्थिति में क्या हुआ कि भगवान महावीर ने ना सिर्फ धर्म को बल्कि धर्म की खोई आस्था को भी पुनर्स्थापित किया। विद्यार्थियों, आप यहाँ देख सकते हैं भगवान महावीर की एक तस्वीर यहाँ पे है जो आपको समझने के लिए यहाँ अंकित किया गया है। तो भगवान महावीर ने लोगों को समझाया कि सम्यक चरित्र, सम्यक ज्ञान और सम्यक दर्शन ही जीवन के मूल सिद्धांत हैं, बाकी चीज़ों का कोई महत्व नहीं है। उन्होंने यह भी कहा कि यज्ञ में होने वाली पशु बलि का विरोध होना चाहिए और सच पूछिए तो भगवान महावीर जो हैं वो अहिंसा के मंत्रदाता थे। तो इस पाठ में हम यह भी जानने का प्रयास करेंगे विद्यार्थियों कि भगवान महावीर कौन थे, है ना। तो ऐसे आप जान लीजिए कि महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। महावीर कौन थे? जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर। तो पहले से लेकर के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे विद्यार्थियों, ये भी तो आपको जानना होगा। तो विद्यार्थियों, मैं आपको बता देता हूँ कि जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर हुए हैं, जिसमें जो चौबीसवें तीर्थंकर हैं वो वर्धमान महावीर हैं। तो वर्धमान महावीर की ख्याति जो है दूर दूर तक फैली। क्यों फैली? इसलिए फैली क्योंकि उस समय वैदिक धर्म में जो बुराइयां आ गई थी उसका वर्धमान महावीर ने विरोध किया, है ना। तो इससे उनके उपदेशों का लोगों पर असर भी होने लगा और बहुत सारे लोग उनके शिष्य बन गए थे। विद्यार्थियों, मैं यहाँ पे आपको एक उदाहरण बताने का प्रयास करता हूँ कि जिस युग की हम बात कर रहे हैं, जिस समय भगवान महावीर लोगों को उपदेश दे रहे थे कि अहिंसा क्या है और अहिंसा के महत्व को समझा रहे थे, उस समय उनका एक शिष्य बन गया था सुलभ। तो उसके जो पिता थे वो कसाई का काम करते थे और स्वाभाविक है कि उस उनका जो पुत्र है वो भी उसी काम में जा सकता था। तो पिता की मृत्यु के बाद जो उसके संबंधी, सगे संबंधी थे, उन लोगों ने सुलभ को समझाया कि तुम अपने पिता का जो व्यवसाय है उसे संभाल लो।
तो उसके जो काका थे, उसके चाचा, उन्होंने सुलभ को कहा कि बेटा सुलभ, तुम अपने पैतृक व्यवसाय को अपना लो ताकि तुम्हारा परिवार चल सके। तो सुलभ ने कहा कि काका, मैं आपकी सभी बातों को मान लूँगा, लेकिन मुझे जीव हिंसा पर विश्वास नहीं है और मैं जीव हिंसा नहीं करना चाहता, इसलिए इस व्यवसाय में मैं नहीं जाना चाहता हूँ। तो उसके काका कहते हैं कि तब तुम्हारा परिवार कैसे चलेगा? तो सुलभ कहता है कि चाहे जैसे भी चले, लेकिन मैं इस व्यापार व्यवसाय को नहीं करूँगा। ठीक है। तो उसके काका जो हैं उसको बार बार उसको कहते हैं कि नहीं, तुम्हें अपना व्यवसाय ही करना चाहिए। तो उसके काका ये जानना चाहते हैं कि आखिर कौन सी बात है जिसके चलते वो अपने पैतृक व्यवसाय को नहीं करना चाहता है। तो सुलभ कहता है कि अब मैं कैसे बताऊं कि मैं इस व्यवसाय को नहीं करना चाहता। ऐसा कहते हुए उसने कुल्हाड़ी से अपनी ही जंघा पर वार कर दिया। जब अपनी जंघा पर वार कर दिया तो उसके काका ने कहा कि बच्चे, ये तुमने क्या कर दिया, अपनी ही जंघा पे तुमने क्यों वार कर दिया, ऐसा क्यों किया तुमने? तो उस समय का जो दृश्य था उसमें काका की स्थिति उसको देखकर बहुत ही खराब हो गई। और जो सुलभ है वो कहता है कि जीव हिंसा सचमुच पाप है और जिस प्रकार से किसी अन्य जीव को कष्ट होता है उस कष्ट को आप अभी यहाँ महसूस कर सकते हैं या फिर मैं महसूस कर रहा हूँ, तो कृपया मुझे इस व्यवसाय में ना जाने दें। तो विद्यार्थियों, आप समझ सकते हैं कि इस तरह से भगवान महावीर के संदेश का प्रभाव जो है वो देश देशांतर तक फैला, गांव गरीबों तक फैला, दूर दूर तक फैला, है ना। तो इस उदाहरण के माध्यम से मैंने आपको ये बताने का प्रयास किया कि भगवान महावीर के उपदेशों का प्रभाव कुछ लोगों तक नहीं बल्कि पूरे जन समुदाय पर पड़ रहा था। और भगवान महावीर ने कहा था कि किसी से डरना नहीं, किसी को डराना नहीं, प्रसन्नता से जीवन जीना और अपनी इच्छाओं पर संयम रखना। तो ये कुछ बातें हैं जो भगवान महावीर की शिक्षा से जुड़ी हुई है। विद्यार्थियों, यहाँ पे आप देख सकते हैं दिलवाड़े के मंदिर, माउंट आबू, राजस्थान।
विद्यार्थियों, झारखंड में गिरिडीह जिले को यदि छोड़ दिया जाए तो जैन समुदाय का कोई मंदिर, बहुत बड़ा मंदिर जो है सभी जगहों पर उपलब्ध नहीं है, जिसके कारण हमारे बच्चों को शायद जैन समुदाय के बारे में समझने में असुविधा हो सकती है। तो इसके लिए मैंने आपको ये दिखाने का प्रयास किया है कि जैन समुदाय के भी बहुत सारे मंदिर हैं। और इसमें देखिए एक महत्वपूर्ण मंदिर है दिलवाड़े के मंदिर, जो माउंट आबू राजस्थान में है। उसी तरह से विद्यार्थियों देख सकते हैं ये दिलवाड़े के जैन मंदिर माउंट आबू का एक और तस्वीर है। और आप यदि आप देखेंगे तो हमारे झारखंड राज्य के जो पारसनाथ यानी कि गिरिडीह जिला का एक स्थान है पारसनाथ, वो जैन समुदाय का जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर जिनका नाम था पार्श्वनाथ, उनसे जुड़ा हुआ है। और पारसनाथ की पहाड़ी को जैन समुदाय में, जैन समाज में सम्मेद शिखर जी कहा जाता है। तो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर स्वामी पार्श्वनाथ जी को समर्पित है यह पहाड़। देख रहे हैं विद्यार्थियों, तो जब कभी भी आपको गिरिडीह जाने का मौका मिले तो आप पारसनाथ को देख सकते हैं। पारसनाथ एक स्टेशन भी है जो कि झारखंड राज्य के गिरिडीह जिले में है। ठीक है विद्यार्थियों, तो जैन धर्म में कुल तीर्थंकरों की संख्या 24 है, ये तो मैंने पहले ही आपको बताया है। और आपके, आपको ये भी जानने की इच्छा होगी कि तीर्थंकर का मतलब क्या होता है। तो तीर्थंकर का तात्पर्य होता है संस्थापक गुरु, अर्थात जिन्होंने जैन धर्म को आगे बढ़ाने का कार्य किया है। तो जैन धर्म के बारे में बहुत कुछ और भी हम लोग जानने का प्रयास करेंगे विद्यार्थियों। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम लोग इन वीडियोस के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जैन धर्म से संबंधित एक और वीडियो मैं इसी के साथ आपको प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं। जोहार बच्चों, जय हिंद बच्चों।